एक फैमिली होती है जिसमें चार वच्चे और एक मदर होती है इस फैमिली में मर्डर हो जाते है तो इसके बाद सिर्फ ब्रदर और एक सिस्टर बची हुई होती है murder का चो इलसाम होता है ये भाई पर लग जाता है क्योंकि छोटी सिस्टर ने बताय होता है कि मेरे भाई नहीं murder किया है अब ये छोटी वची जब बड़ी हो चुकी है तब उसे पता चलता है कि शायद उसके ब्रदर ने ये खून किये ही नहीं थे आज की मूवी डाक पेसेस यह बहुती कंपेलिंग मिस्ट्री थिलर है जैसी स्टोरी आगे बढ़ती जाती है बहुत सारी चीज़े अनफोल्ड होती रहती है आपको कभी भी यह मूवी बोर नहीं होने देगी एक बहुती बेस्ट मूवी गौन गल जो भी एक मिस्ट्री थिलर ही थी उसके ही राइटर ने एक मूवी लिखी है तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि मर्दर लीपी को कह रही होती है कि तुमसे बहुत ही प्यार करती हूँ यह हमेशा तुम याद रखना यह एक फ्लैश बैक का सीन था इसके बाद लीपी हमें होस्पिटल में दिखाई गई है और इसे पूछा जा रहा होता है कि मर्डर किस ने किया था अब हमें प्रेजेंट दिखाया जाता है और लीपी बड़ी हो चुकी है लीपी हमसे कहे रहे होती है कि मर्डर हो जाने के बाद बहुत सारे लोगों ने मुझे हेल्प की थी बहुत सारे पैसे उसे मिले थे इस पैसों से अगर वो कुछ भी ना करे तो अभी यह रह सकती थी और इसने यही किया है अब वो बड़ी हो चुकी है फिर भी उन्हें पैसों पर वो जी रही है अब यह इसके अकाउंटन के पास आ चुकी है यह हमें दिखता है इसका अकाउंट रोने से कहता है कि एक बड़ी प्रॉलम आ चुकी है तुम्हारे जो सब पैसे थे ये सब अब खतम हो चुके है लीवी को बिलीव नहीं होता लीवी को जो लोग पैसे भेशते थे अब वो नहीं भेश रहे अब वो बड़ी हो चुकी है और लोग इस इंसिडन्ट के बारे में भूल रहे है लीवी ने इस इंसिडन्ट पर एक भूग भी लिखा था उसके भी ज़्यादा कॉपेज वगरा सेल नहीं हुए लीवी ये सुनकर सप्राइस्ट होती है लीवी कहती है कि ऐसा कैसे हो सकता है अब वो क्या करेगी ये उसे पता नहीं है उसका अकाउंटर्ण उसे कहता है कि अच्छी बात हो सकती है अब तुम फाइनली अपने लाइफ में कुछ कर सकती हो लीवी एक टोटल लुजर होती है उसे life में क्या करना है कुछ काम करना है या नहीं ये भी पता नहीं होता लीवी जब घर पर आती है तो वहाँ बहुत सारे लेटर पड़े हुए होते है एक लेटर जब वो open करती है तो उसे invitation आया होता है अगर वो उस जगा पर जाए तो उसे बहुत सारे पैसे मिल सकते है जिस आदमी का ये लेटर होता है उसे फिर वो call करती है ये उसे मिलने के लिए एक laundry कहा बुलाता है लाइल अपने आपको introduce कराता है और कहता है कि मैं मेरे club में तुम्हें invite करना चाता हूँ लाइल एक club चलाता है जिसमें सब जो लोग होते हैं ये सब murder में ही interested होते हैं ये murder solve करने कोशिश करते हैं murder के जो victims होते हैं इनसे वो बात करते हैं murder के बारे में सब थेरी जगरा बनाना इन्हें अच्छा लगता है अब इस club में लीवी को लाइल भुला रहा होता है लीवी को 500 डॉलर्स मिलने वाले होते हैं और वो खहती है कि अब मुझे 1000 डॉलर्स चाहिए लाइल 700 डॉलर्स में उसे मना लेता है उसे ये भी कहता है तुम्हें उस incident के बारे में हमसे बात करनी पड़ेगी अब हमें फिर से जब लीवी छोड़ी थी वो पास दिखाया जाता है इसमें इनकी मदर इनके लिए breakfast बना रही थी तब ही वहाँ उसका ब्रदर आया इस ब्रदर का नाम बेन होता है बेन वहाँ से जा रहा था पर मदर ने उसे रोक लिया उसे breakfast खाक कर जाना चाहिए इसलिए उसने उसे रोका होता है बेन ने एक हेट पहने होती है उसकी मदर इसके लिए उसे टोकती है पर वो मानता नहीं उसकी sister फिर उसे join करती है और फिर से उसकी हेट की बात आती है उसकी हैट निकालने के लिए उसे बोला जाता है तब इसने अपने हैर स्टाइ कर ली होते है सबको शौक लगता है क्यों उसके नैचरल हैर नहीं है बेंजो है यह बहुत ही वीर्ड बच्चा है यह सैतान पर बिलीव करता है और अपने डाइरे में कुछ भी वीर्ड चीज़े लिखता रहता है इसके बाद हमें प्रेजन दिखाय जाता है और लीभी अब लाइल के किलब में आ चुकी है यहाँ पर जो लोग होते हैं यह बहुत इंतुजियास्टिक होते हैं एक्च्छली मर्डर कैसे किया गया होगा यह सब वो ट्राय करकर देख रहे होते हैं एक रूल प्ले कर रहे होते हैं लीभी को यह सब अनकमफ़टेबल लगता है पर लाइल कहता है कि तुम उपर चलो उपर जो सब लोग है यह बहुत ही प्रोपेशनल से लीभी को फिर एक आदमी जो मर्डर हुआ था इस सब की डिटेल्स बताना स्टार्ट करता है वो कहता है कि तुमारी भाई पर सब आरोप आ चुका था तुम बहुत ही छोटी थी और तुम्हारे वर्ड्स पर बिलिव नहीं किया जा सकता था फिर भी तुम्हारे ब्रदर को जेल में डाल दिया गया तुम्हारा रदा सैतान पर बिलिव करता था तो इसलिए सब लोगों ने मान लिया तुम्हारे फादर भी पागल है वो भी घर छोड़ कर चले गए थे वो वापस आ सकते थे और तुम्हारी फैमिली को मार सकते थे उन पर किसी ने भी शक ने किया ये आदमी फिर लिबी से बुच्छता है क्रिसी का जो स्कैंडल हुआ था इसके बारे में तुम्हारे मदर ने कैसर याग किया था एक औरत होती है वो कहती है कि तुमने जूर बोला था और अपने भाई की तुमने पूरी जिन्द के बरबात कर दी वो बहुत एक अच्छा आदमी है वो पेंटिंग करता है उसने अब डिग्री भी ले ली है या इसे लायर बुला रही होती है लिपी फिर चेर जाती है उठती और कहती है कि तुम्हें उस रात के बारे में कुछ भी पता नहीं है अभी यहाँ से चली जाती है इसके बाद हमें फिर से पास दिखाय जाता है यहाँ में बेन दिखता है बेन कोछ ड्रक्स करने वाले बच्चों के पास आकर बेट जाता है बेन अपनी स्कूल में कूल है ऐसा दिखाना चाता है इसी वज़े से इन बच्चों के साथ वो अब हैंग आउट करना चाता है ये बच्चे इसे कूल नहीं समझते और इसे वहाँ से निकल जाने के लिए इन बच्चों को जब पता जलता है कि बेन साथान की पुजा करता है तब इसमें इन इंट्रेस्टेट हो जाते है ये भी इनके साथ हैंग आउट करना चाता है तो ये स्टोरीज बताना स्टार्ट कर देता है इसके बाद मदर हमें दिखती है और उसके बाद से गात में आता है इसे उसने लोन लिया होता है ये उससे कहरा होता है हमारे जो क्रॉप से ये अच्छे बिक नेर है मदर फार्मिंग ही करती है यह थी है कि पीछले साल अच्छे क्रॉप्स ने आये थे पर इस साल अगर अच्छे क्रॉप्स आ गए तो सब कुछ बदल सकता है याद में कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला बैंक अब हमारी सब के जमीन ले लेनी वाली है अगर उने पैसे नहीं मिले तो माँ पूट पात पर आ जाएंगे उसे कुछ भी कर कर पैसे लाने के लिए बोल रहा होता है अब हम फिर से प्रेजेंट देखते है नेक्स दिन लिभी फिर से लाइल से मिलने के लिए आती है वगे थी है क्यों तुमें help कर सकती हो जो तुम investigation कर रहे हो इसमें मैं भी तुम्हारा साथ दोगे पर इसके लिए उसे पैसे लगने बाले होते है लाइल भी पैसे देने के लिए मान जाता है इसके बाद लिली उसके ब्रदर से मिलने जेल में आती है लीवी का ब्रदर उसे कहता है कि अब उसने high school diploma complete कर लिया है वो degree ले रहा है यह बहुत ही खुश लीवी को देखता है तो लीवी पुछती है कि ऐसा क्या हो चुका है क्या तुम अब God पर believe करने लग गए हो यह कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है लीवी पुछती है क्या तुम जो cool बनना था इसलिए मैं सब कह रहा था मुझे इसके consequences कुछ समझ में नहीं आ रहे थे लीवी पुछती है कि अगर यह सच है तो तुमने appeal क्यों नहीं की थी इसका ब्रदर कुछ बोल नहीं रहा होता तो गुस्य में यहाँ से चली जाती है इसके बाद हमें फिर से past का band द जाते हैं इसके बाद उसे पुछती है कि स्कूल में तुम्हारे बारे में कुछ भी बाते की जा रही है तुमको छोटी लड़कियों को खेत में लेकर गए और तुमने सेतान की फूजा की थी तुमने उन्हें मुलेस्ट भी क्या है यह भी बात की जा रही है बैन कहता है कि इसा कुछ भी नहीं है, यह सब अफवाय है, यही नेकसिन में हम देखते हैं कि इन बच्चों की मदर को मिलने उसके सिस्टर आई हुए हुए हुथ है, इस सिस्टर है इस सिटी में रहती है और अच्छे से कमा वगरा लेती है, मदर अब उसे जो भी सब प्रॉलम से इन सब के पैसे ले सकते हो, बैन कहता है कि मेरे फादर तो बहुत ही करीब है, डियोंड रॉक का ब्रदर कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने बहुत सारा वीड उनके पास देखा था, यह ड्रक्स सेल करते हैं, तो पैसे इनके पास हो सकते हैं, इसके बाद हम फिर से प्रेजन द लगे थे, इसमें ही एक का नाम क्रिसी केट्स था, अब लीवी को इसके बारे में पता चल चुका है, तो क्रिसी केट्स के मदर से क्रिसी केट्स का वो नमबर ले थी है, हम फिर से पास में देखते हैं, कि मदर को प्रिंसिपल ने भुलवाय होता है, बैन ने जो सब किया है यह उसे बताया जाता है यह रोने लग जाती है अगर सचमच में ऐसा हुआ होगा तो वो बहुत ही ट्रबल में है बेन कोप लॉयर भी लगेगा और इतने सारे पैसे इसके पास नहीं है यह सच निकालने के लिए क्रिसी की घर पर जाती है वहाँ पर उसके पैरेंट्स विगरा भी होते है क्रिसी के भादर बहुत ही चिड़ गए होते है क्रिसी से जब मदर पुछती है तो वो भी सब कुछ बता देती है अब मदर को लगता है कि वो एक अच्छी मदर नहीं है उसके घर में सब प्रॉब्लम चलती रहती है इसी वज़े से बेन ने एक किया होगा कभी-कभी उससे लगता है कि उससे सूसाइड कर लेनी चाहिए अगर वे कर लेगी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा उसकी जेस्टर उसके बच्चों का ख्याल रख सकती है इससे समझाती है कि ऐसा मत बोलो तुम एक अच्छी मदर हो तुम हमेशे अपने बच्चों का ख्याल रखती हो फिर से हमें प्रेजन दिखाया जाता है और लीबी क्रीसी से मिलने के लिए आती है क्रीसी से जब लाइल सब कुछ पोछता है तो क्या हुआ था ये सब बता देती है लीबी पहचान जाती कि जुट बोल रही है उस पर वो थोड़ा सा बिलिव नहीं करती लाइल को लग रहा होता है कि फैमिली को मारने वाला क्रीसी के फादर ही थे लाइल बिल पे करने के लिए चला जाता है तो क्रीसी से लीबी बात करती है वो कहती है तुमारे फादर का मुझे अड्रेश चाहिए क्रीसी इसके लिए 50 डॉर्रस मांगती है लीबी उसे देती है क्रीसी उसे थोड़ा सा टाइम मांगती है क्योंकि अपने फादर से वो बहुत ही जादा टाइम हो चुका है और मिली नहीं है अब हम फिर से पास देखते हैं तो इन सब बच्चों के जो फादर थे वो घर पर आये थे मदर और फादर की फाइट हो चुकी थी फादर को कुछ पैसे चाहिए थे और मदर उसे दे नहीं रही थी यह फादर इस पर चीट कर ही वहाँ से निकल गया था लीबी अब अपने फादर को ढूणना जाती है एक जगा से वो पता लेती है और उसके फादर एक बन फैक्टरी में रहे रहे होते है यह जब यहाँ पोचती है तब पहले इसके फादर उसे पहचानते नहीं जब बचपन की मेमरी वो शेर करते है तो फादर को बिली हो जाता है कि उसकी हे डॉटर है लीबी अपने फादर से कहती है कि तुम अब बुढ़े हो चुके हो अगर तुमने यह किया था तो तुम अब सब कुछ बता सकते हो उसके फादर कहते है कि मैंने यह सब कुछ नहीं किया है यह कह रहे होते है कि जब मैंने डियोंडरा के भाई की गाड़ी बाहर देखी तो यह मुझे पता जल गया था कि कुछ ना कुछ तो ट्रबल है यानि कि लीवी के फादर ने रात में वहाँ कुछ देखा था लीवी को इसके बारे में कुछ भी आईडा नहीं होती बेन की गर्फरेंड डियोन्रा उसका भाई इन सब के बारे में उसके फादर उसे कहते है लीवी को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं होता लीवी अब यहाँ से चली जाती है पास में डियोंडरा का ब्रदर बेन और डियोंडरा ये सब उसके फादर से मिलने के लिए आये हुए है डियोंडरा के ब्रदर से बेन के फादर ने बहुत सारे बैसे लिये थे और वो उसे वो मांग रहे है ये बेन के लिए है ये भी उन्हें कहा जाता है बेन अमने फादर से मिलता है और कहता है कि अब मैं भी फादर बनने वाला हूँ बेन के फादर कहते है क्या तुम शूर हो कि ये तुम्हारा ही बच्चा है बेन थोड़ा सा सस्पीशियस हो जाता है आद में जब ये सब घर आ रहे होते है तो डियंडरा और उसका भाई ये दोनों ट्रक्स करने लग जाते है इसके बाद ये तलवार वेगरा निकालते है और जाकर सैतान के लिए सैक्रिफाइज लेना चाते है ये बेन के सामने ही एनिमल्स को मारते है प्रेजन में हम देखते है कि लिभी अपने ब्रदर से मिलने के लिए आती है उसने जो सब प्रोग्रेस की है इन्विस्टिकेशन में वो सब उसे बताती है इसका ब्रदर उससे कहता है कि ब्लीज ये सब मत करो तुमने उस वक जुट बोला था इसी वज़े से मेरी सब लाइब बरबाद हो चुकिया और फिर भी मैंने तुम्हें माफ कर दिया है तुम ये सब कर रही हो तुम मुझे ये सही नहीं लग रहा बेन बिलिव नहीं करता कि उसके फादर ने ये सब क्या होगा पिन लिवी से कहता है क्या तुम्हें अभी सच मुझ में कुछ भी डाउट है कि ये मैंने किया था लिवी कहती कि हाँ मुझे लगता है क्योंकि हमारी फैमिली बहुत ही घटिया है मैंने भी लोगों को हर्ट किया है कभी-कभी मुझे लगता है कि हमारे जीन्स में ही ये सब चीजे है इसका प्रदर उसे कहते है कि मुझे लगता था कि मैं ही इंप्रिजन्ट हो तुम अपने इंख्याले दुनिया में एक जेल में बन चुकी हो ये भी सची होता है लीभी कभी भी सत्में से उबर नहीं पाई है फिर जमें पास दिखा जाता है और मदर अपने बेटियों से पूछ रही होती है क्या बेन ने कभी तुमें कुछ गलत तरीके से टच किया है इसकी सब बेटिया कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था वो बहुत ही वीरड है उसके रूम में बहुत ही गलत गलत चीज़े है मदर रात में जाकर सब चीज़े देखने लग जाती है यहाँ बेन की डायरी में सैतान की रिलेटेट बहुत सारी चीज़े लिखी होती है यह सब वो देखती है क्रीसी को अपने फादर का पता उसे देना था जब ये उससे मिलने के लिए आती है अब वो उसे सच पताती है क्रीसी कहती है कि जब मैं छोटी थी तो बेन मुझे सिखाया करता था मुझे उस पर क्रश हो गई थी मैंने जब उसे बताया तो उसने ठुकरा दिया तो हमेशा मुझे अच्छी तरीके से पेश आता था कभी भी उसने मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया था जब उसने मुझे ना बोल दिया तो मैं उस पर चिट गई थी उन दिन डिवी पर जो दिखाया जाता था कुछ लड़किया मोलेस्ट हो चुकी है तो यही चीजे सब मैंने पुलिस को बता दी थी एक्च्छल में वैसा कुछ भी नहीं हुआ था लिवी को अपने ब्रदर के लिए बहुत बुरा लगता है फिरसे हम पास देखते हैं और मदर से मिलने के लिए एक आदमी आया हुआ है यह उसके सब ड्रबल्स दूर कर सकता है यह इसे एक डील कर रही है अब हम फिरसे प्रेजंट दिखते हैं प्रेजंट में लिवी और लाइल दोनों डियॉन्डरा की ब्रदर से मिलने के लिए आते है इसे हो Deondra के बारे में पूछ रहे होते हैं यह कहता है कि Deondra 25 years से मिसिंग है Deondra का और एक name था इसके बारे में इन दोनों को पता जल जाता है Deondra missing थी क्यूंकि उसका सचमूच नाम जो है यह किसी को पता नहीं है लिभी जब Deondra का new name सर्च करती है तो डियोंडरा का पता उसे मिल जाता है फिर से पास्ट हम देखते है कि डियोंडरा प्रेगनन्ट है तो अपने बॉइफ्रेंड यानि की बेन को कह रही होती है कि हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए बेन के घर पर उसकी कुछ पैसे है यह वो लेकर आ सकता है बेन उसमर शक कर रहा होता है कि क्या सचमुच में यह इसका ही बेटा है तो उसे वो मारती है और कहती है मैं सिर्फ तुम से वैर करती हूँ यह फिर रात में बेन के घर पर जाकर पैसे लेकर आने वाले होते है फिर से ब्रेजन में लीवी अब Dionira से मिलने के लिए आती है Dionira सप्राइस्ट होती है वों केए है कि मुझे हमेशा से लगा था कि तुम कभी ना कभी तुम मुझे ढूंडी लोगी Libi जब उस इंसिड़न के बारे में Dionira से पोच्थी है तो Dionira केती है कि उस रात मैं अभर पर ही थी यानि की पिछले सीन में डियोनरा जो लीवी से कह रही थी है यह सब कुछ जूट था प्रेसेंड में लीवी डियोनरा पेगनेन थी तो उसे बच्ची भी हो चुकी है इसे भी वो देखती है लीवी के लिए सब कुछ जादा हो जाता है वो directly बात्रूम में चली जाती है बात्रूम में उसे देखता है कि उसकी मदर का जो निकलेस था ये डियोंड्रा के पास है ये वो suspicious हो जाती है जब लीवी नीचे आती है तो उसके सर पर डियोंड्रा की बेटी वार कर देती है और लीवी यही बेऊश हो जाती है पास्ट में हम देखते हैं कि डियोंड्रा और बेहन तोनों घर पर थे तभी इनकी बड़ी सिस्टर वहाँ चुकी थी ये चिलाने लग गई थी तो डियोंड्रा उसका गला दबाने लग गई तभी एक आदमी घर में आया था मदर जिस आदमी से डील कर रही थी ये वही आदमी है वो अंदर आया और मदर को उसने मार दिया बेन आवाजे आ रहे थी ये सब देखने के लिए गया तो डियोंड्रा ने उसकी सिस्टर को मार दिया जिस आदमी ने मदर को मारा था इसकी छोटी सिस्टर को भी उसने ही मार दिया यहाँ से लीवी एसकेब हो चुकी थी जब एक किलर भास से चला गया तो बेन को पता चला कि डियोंडरा ने उसकी sister को मार दिया है अब हमें इसके बारे में किसी को भी बताना नहीं है तुमारी mother का insurance भी हमें मिलेगा इन पैसों से हमाची life start कर सकते हैं डियोंडरा बेन को बोली कि तुम जाकर सिर्फ Libby को अब मार कराओ Libby एक जगा पर छुपी हुई थी उसके पास गया और उसे कहा कि यहां से बाहर मत निकलना उसने यहां Libby को बचाया था अब हैं पता चल चुका है कि बेन prison में क्यों कुछ भी नहीं बोल रहा था डियोंडरा और उसकी बेटी है यह उसकी family है इसे वो ट्रबल में नहीं लाना चाहता अगर उसने सब को सच बता दिया तो डियोंडरा जेल में चली जाएगी और उसकी बेटी का क्या होगा यह राज वो दफना रहा था डियोंडरा की बेटी ने Libby के सरबर वार किया था क्योंकि Libby सब को जब जान सकती है क्रॉस था है Libby ने ले लिया है यह उसे पता चल गया था Libby को अभी यह दोनों मिलकर मारने वाली थी तब लिभी यहाँ से escape करके Libby को ढूंटे ढूंदे लाइल भी वहा गया डियोंडरा उसके बेटी Libby को रात में ढूंडनी पाए अब हम देखते हैं कि डियोंडरा के बारे में सब पुलिस को पता चल चुका है लाइल लिभी को कहता है कि जो आदमी था जिसने सब लोगों को मार दिया था वो एक सीरियल किलर था तुम्हारी मदर ने उसे पैसे दिये थे जो भी लोग करजे में डूपते थे उनके पास जदा था और उने मार देता था वो लोगों को हेल्फ कर रहा है ऐसा उसे लगता था तुम्हारी मदर ने ही उसे बुलवाय था एक्चुन में प्लान ये था कि सिर्फ मदर मरने वाली है पर ये सीरियल किलर ही था तो सब लोगों को मार कर वो हा से चला गया था दूसरी सिस्टर का खोड डियोंडरा ने किया है तो पुलीस भी अब उसके पीछे पढ़ चुकी है बेन इनोसंट है इस वज़े से अब वो जेल से निकलने वाला है लीवी उसे आकर मिलती है लीवी कहती है कि हमारे सिस्टर को डियोंडरा ने मार दिया था पर फिर भी तुम उसे कवर कर रहे थे बेन कहता है कि मैं डियोंडरा से प्यार करता था मेरा बच्चा आने वाला था इसलिए मैंने सिक्रेट दबा कर रखा था लीवी उसे सौरी कहती है उसने जोट बोला था कि उसके ब्रदर ने ही यह सब किया है एक्च्वल में उसने कुछ भी देखा नहीं था बेन पुछता है क्या अब हम फिर से फैमिली बन सकते है लीवी कहती है तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं जानती और तुम मेरे बारे में भी कुछ नहीं जानते हम एक दूसरे को जान भी नहीं सकते पर फिर भी तुम मेरे प्रदर हो यह हमेशा family रहने वाले है इन दोनोंने एक दुसरे को माफ कर दिया है Ben कहता है कि जब हम छोटे थे तब सब चीज़े गलत थी ऐसा नहीं है As a family हमरे पास बहुत सारे अच्छे moments थे वो हम कभी भी याद नहीं कर दे उसी यह सब याद है यह जब पाहर निकलेगा तो Ben उसे सब कुछ बताने वाला है लिली हमसे कहती है सच चुछ मैं ऐसा ही था मदर के मर जाने के बाद सब कुछ निकेटू चीज़े ही मुझे दिख रही थी पर हम एक अच्छी family थे Ben भी एक अच्छा प्रदर था यह भी मैं भूल चुकी थी लाइफ की अब वो positive side देखने वाली है और अच्छे से life जीने वाली है अब वो धूप में एक नए रास्ते पर जा रही है यह में दिखाया जाता है और यह movie यही end हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा